Vector area vector क्या होता है? इसे हम क्षेत्रफल सदिश भी बोल सकते हैं। देखिए, किसी समतल पृष्ठ के अभिलंबवत स्थित वेक्टर को क्षेत्रफल वेक्टर कहते हैं। किसी समतल पृष्ठ के अभिलंबवत दिशा में स्थित वेक्टर को क्षेत्रफल वेक्टर कहते हैं। और यहाँ पर एक इकाई सदिश होता है। इकाई सदिश क्या है? समतल पृष्ठ के अभिलंबवत इकाई सदिश को यन कैप से, तो यहाँ लिखेंगे जहाँ यन कैप समतल पृष्ठ के अभिलंबवत दिशा में इकाई सदिश, अभिलंबवत दिशा में इकाई सदिश। तो यहाँ पर देखिए, एक आपने इकाई वेक्टर पढ़ा था। यहाँ देखिए, किसी वेक्टर का, है ना, किसी वेक्टर का उसी वेक्टर के मापांक से भाग देने पर जो वेक्टर प्राप्त होता है उसे इकाई वेक्टर कहते हैं। और एक चीज आपने ये पढ़ा था कि मॉडुलस ऑफ वेक्टर ए बराबर होता है ए। तो यहाँ पर हम लोग अगर ए रख दें तो ये हो जाएगा वेक्टर ए अपान ए। तिर्यक गुणा करेंगे तो वेक्टर ए बराबर ए कैप इंटू ए। या फिर या फिर हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे लिख सकते हैं vector A is equal to, A के स्थान पे क्या लिखेंगे, एन कैप इंटू ए। यही है हमारा क्षेत्रफल वेक्टर। फिर समझिएगा, किसी पृष्ठ के अभिलंबवत, किसी पृष्ठ के अभिलंबवत दिशा में स्थित वेक्टर को क्षेत्रफल वेक्टर कहते हैं और क्षेत्रफल को वेक्टर को वेक्टर ए से प्रदर्शित करते हैं। ये जरूर नहीं है कि वेक्टर ए ही हो, आप ए के स्थान पे अगर एरिया ये ए है तो इसे ए मानेंगे, मान लीजिए एरिया बी है तो वेक्टर बी कर देंगे, एरिया सी है तो सी, लेकिन ए फॉर एरिया, एरिया माने क्षेत्रफल, इसलिए क्षेत्रफल वेक्टर को ए से ही डिनोट किया जाता है। तो लिखिए, लिखिएगा।